आज हम पुराने मटके में रखे पानी को फ्रिज जैसा ठंडा करने वाले हैं एक छोटे से ट्रिक से। दोस्तों, ये जो ट्रिक हम आप लोगों से शेयर करने वाले हैं, ये कोई आलतू फालतू ट्रिक नहीं है, ये हमारे पूर्वजों लोग करते चले आ रहे हैं, वही ट्रिक हम आप लोगों से शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी उस ट्रिक की आपको जानकारी हो पाएगी। तो चले चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पुराना मटका ले लिया है। अगर आपके पास पुराना मटका ना हो तो आप लोग नया मटका भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें मटके को भिगोना है और इसे नॉर्मली बर्तन की तरह हमें धुल लेना है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। अब एक चम्मच वाइट वाला नमक ले लेना है और मटके के अंदर इसे डाल देना। उसके बाद एक स्क्रब ले लेना है और इसे हल्के हल्के हाथों से स्क्रब कर लेना है। मटके के अंदर नमक से स्क्रब करने से इसके पुराने वाले जो छेद होते हैं वो खुल जाते हैं, जो पानी को ठंडा करने में काफ़ी मदद करते हैं। सेम प्रोसेस अब हमें मटके के पेनी के ऊपर कर लेना है। तो हम यहाँ पर आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसे स्क्रब से कम से कम एक मिनट तक हल्के हल्के हाथों से रगड़ लेंगे। अब इनको कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। पूरे डेढ़ मिनट हो चुके हैं और मटके के अंदर देख सकते हैं कितना ख़राब पानी निकल रहा है। मटके को अब पानी से हमें अच्छी तरह से धुल लेना है। मटका तो धुला गया, आधा काम भी हो गया और अब इसे कैसे रखें कि इसके अंदर रखे पानी फ्रिज की तरह ठंडा रहे। तो सबसे पहले हमें एक सूती बोरा ले लेना है और उसे भिगो लेना है और उसके बाद हमें एक गमला ले लेना है। आपका मटका जितना बड़ा हो आप उतने साइज़ के ले सकते हैं। गमले के ऊपर भिगोए हुए बोरे को हमें फोल्ड करके अच्छी तरह से रख देना है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। फिर हमको यहीं पर दो चम्मच नमक ले लेना है और बोरे के ऊपर हमें इसे फैला लेना है। दोस्तों, यही वो ट्रिक है जिससे पानी फ्रिज की तरह ठंडा रहेगा और मटके का छेद जो पोर्शन होता है नीचे वाला वो बंद नहीं होगा। जब वो बंद नहीं होगा तो पानी हमारा ठंडा रहेगा। अब मटके के अंदर पानी डाल देंगे। तो दोस्तों, आप लोग भी इस ट्रिक को एक बार ज़रूर फॉलो करिए। देखिए मटके का पानी फ्रिज के जैसा होगा। आप लोग कहेंगे इस ट्रिक को हम काश पहले जान गए होते। दोस्तों, पानी को ठंडा करने का मेरा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कर दीजिएगा लाइक शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।